हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आप सभी तो हर तरह के Arbi Ke Patte Ki Sabji खाए होंगे, तो एक बार ज़रूर मेरे इस तरीके से अरबी के पत्ते को ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट लगती है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ चने दाल और अरबी के पत्ते की बहुत ज़्यादा टेस्टी सब्जी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे अरबी के पत्ते को ना फ्रेश करके धो लिए और जो इसके डंठल वगैरह है तो मैं उसे ना हल्के हल्के हाथों से कट कर लूँगी। तो अगर कट करते वक्त पत्ते कट जाए तो उससे कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हमें पत्ते को बारीक बारीक कट करनी है। तो देख सकते हैं मैं सारे पत्ते की डंठल को एकदम से कट करके तैयार कर ली हूँ और सारे पत्ते को मैं ना इसे एक एक करके समेट लूँगी। तो हम लोगों के भाषा में इसे बोला जाता है सरियाना। तो मैं सारे पत्ते को सरिया ली हूँ और इसे बीच में कट लगाते हुए और मैं फिर से इसे दो तीन बार ऐसे मतलब डबल करके और इसे मैं एकदम से बारीक बारीक कट कर लूँगी। सो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आप सभी Arbi Ke Patte Ki Sabji किस तरह से बना के खाए होंगे तो एक बार ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और किसको किसको पसंद है। तो देख सकते हैं मैं यहाँ पे अरबी के पत्ते को बारीक कट कर ली हूँ और चने दाल को मैं ना मिक्सी जार में डाल दी, साथ ही डाल दी दो हरी मिर्च और चार लहसुन की कलियाँ और मैं पीस के उसे तैयार कर लूँगी। तो मैंने यहाँ पे गैस को ऑन कर कढ़ाई को रख दी और कढ़ाई में ना दो ग्लास के इतना पानी डाल दी। मैं उसके बीच में एक स्टैंड को रख के उसे ढक दी। जब तक पानी से उबाल आएंगे तब तक मैं इधर सब्जियाँ को तैयार कर लेती हूँ। तो देख सकते हैं चने दाल अच्छी तरह से मैं पीस के तैयार कर ली हूँ। तो अब मैं ना इसमें डाल दूँगी दो से तीन चम्मच के इतना बेसन, उसके बाद एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर अनुसार और सभी चीज़ों को ना हल्के हल्के हाथों से फेंट लेना है। उसके बाद मैं इसमें बारीक कट करके जो मैंने पत्ते को रखे थे ना अरबी वाले पत्ते को, उसे मैं डाल दूंगी और अच्छी तरह से इसे इसके साथ मसल के मिला लेना है, यानी एक डो की तरह। तो देख सकते हैं मैं अच्छी तरह से इसे मिला के तैयार कर ली हूँ। और फ्रेंड्स, ये सब्जी ना इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है ना कि अगर एक बार बना के खाएंगे तो आपको ना बार-बार बनाने का मन करेंगे। और ये सब्जी बिल्कुल मैं आप सभी से न्यू तरीके से शेयर कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक प्लेट ले ली और उस प्लेट में ना एक चम्मच के इतना तेल डाल दिया और तेल को अच्छी तरह से मैं फैला ली और जो पत्ते और दाल को मैंने मिला के रखे थे ना उसे मैं इसके अंदर डाल के और हल्के हल्के हाथों से मैं इसे मिला मतलब फैला ली हूँ। तो देख सकते हैं जो पानी है उससे बहुत ही बढ़िया उबाल आने लगी। तो अब ना इस प्लेट को मैं उसके अंदर रख दूंगी और गैस की हाई मीडियम फ्लेम पे मैं इसे बीस से पच्चीस मिनट तक इसे पका लूँगी। तो देख सकते हैं ये बीस से पी-, पच्चीस मिनट हो चुकी है, अच्छी तरह से ये पक गई है। और फ्रेंड्स, जब ये मतलब गर्म रहते हैं ना उस टाइम थोड़ा सा मतलब लगेंगे क्या ये कच्चा है, लेकिन नहीं, अच्छे से पक जाते हैं। ठंडे हो जाने के बाद ये टाइट हो जाएंगे। तो देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया ये टाइट हो गया, इसका कलर भी एकदम से येलो येलो आ गया है। तो अब मैं ना किनारे से चाकू से मतलब छुड़ा ली, उसके बाद मैं इसे पलट ली और अब मैं ना इसे पीसेस में कट कर लूँगी।
ये देखिए फ्रेंड्स, कितना आसानी से इसका पीस भी कट जा रहे हैं। तो अब मैं ना सारे पीसेस को मैं निकाल लिया और इसे मैं जो मोटे मोटे चौड़े चौड़े पीसेस हैं उसे मैं ट्रायंगल शेप में कट कर लूँगी। तो मसाले में मैंने यहाँ पे एक टमाटर को पीस लिए, एक मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने पीस लिए और लहसुन अदरक हरी मिर्च का पेस्ट मैंने तैयार कर लिया है। तो मैंने यहाँ पे गैस को ऑन करके कढ़ाई में तेल डाल दी और गैस की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम में रखी हूँ और मैं ना इसमें सारे पीसेस को डाल दिए और गैस की मीडियम फ्लेम पे एक एक करके सारे पत्ते को अच्छी तरह से मैं उलट पुलट के गोल्डन ब्राउन होने तक पका के रेडी कर लूँगी। तो देख सकते हैं अच्छी तरह से ये गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है। तो मैं ना सारे पत्ते को निकाल ली और जो बचे हुए हैं तो मैं उसे भी फ्राई करके तैयार कर ली। तो अब मैं यहाँ पे ग्रेवी तैयार करूँगी। तो मैंने यहाँ पे गैस ऑन करके कढ़ाई में तेल डाल दिए और तेल जब गर्म हो गए ना तो एक चम्मच पंचफोरन डाल दी। अच्छी तरह से चटकने के बाद मैं इसमें पिसी हुई प्याज को डाल दी और एक से दो मिनट तक गैस की मीडियम फ्लेम पे प्याज को मैंने भून लिए। तो प्याज का कलर चेंज हो गया तो मैं उसमें लहसुन अदरक हरी मिर्च का पेस्ट डाल दी और उसे हल्की सी मिला ली। तो साथ ही डाल दी स्वाद अनुसार नमक, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच काली मिर्च जीरे के पाउडर, आधी छोटी चम्मच मैं इसमें डाल दी लाल मिर्ची पाउडर और एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च के पाउडर भी डाल दिए और अच्छी तरह से मैं मसाले को एक से दो मिनट तक गैस की हाई मीडियम फ्लेम पे भून ली हूँ। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसमें ना पिसे हुए टमाटर का पेस्ट डाल दिया और सारे मसाले को मैं फिर से एक से दो मिनट तक भून लूँगी। तो देख सकते हैं मसाले बहुत ही बढ़िया से भून के तैयार हो गई है। तो मैं इसमें मसाले वाली कटोरी से ना एक से दो चम्मच के इतना पानी डाल दी और फिर से मैं मसाले को थोड़ी देर भून लूँगी। तो देख सकते हैं मसाले बहुत ही बढ़िया भून गए हैं, इससे बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ रही है। तो मैं यहाँ पे ग्रेवी के लिए एक गिलास की इतना पानी डाल दी और अच्छी तरह से मैं मसाले को मिला लिए हैं। तो देख सकते हैं ग्रेवी से बहुत ही बढ़िया उबाल आने लगी है। तो अब मैं ना इस उबलते हुए ग्रेवी में डाल दी सारे भुने हुए सब्जियाँ जो मैंने भून के रखे थे उसे। और गैस की हाई मीडियम फ्लेम पे मैं ना सब्जी को ढक के एक से दो मिनट तक पकाऊंगी। तो फ्रेंड्स, आप इस सब्जी को चावल के साथ अगर खाएंगे तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो अगर आप पराठे के साथ खाना चाहती हो तो खा सकते हैं, मुरमुरे के साथ भी अच्छे लगते हैं, पूड़ियाँ के साथ भी अच्छे लगते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा टेस्टी चावल के साथ ही लगती है। तो मैंने यहाँ पे ढक्कन हटा दी क्योंकि एक से दो मिनट हो चुके थे। साथ ही डाल दी एक छोटी चम्मच गरम मसाले की पाउडर और सब्जी को ना अच्छी तरह से मैं मिला ली। ये देखिए सब्जी बिल्कुल बन के तैयार है। तो मैंने गैस को ऑफ करके कढ़ाई को नीचे कर लिए हैं। तो देख सकते हैं मेरी सब्जी एकदम से बन के तैयार है। तो चलिए गर्मा गर्म मैं सब्जी को सर्व कर लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कैसी लग रही है मेरी सब्जी, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर ट्राई नहीं की हो तो ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, गारंटी के साथ कहती हूँ घर में ना सभी को बेहद पसंद आएंगे और खाने के बाद ना आपकी बढ़ाइया ही बढ़ाइया होने वाली है।